आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
Hi students, हमारा क्वेश्चन है that the area of an equilateraltirangle is 64 root 3 centimeter square, right? 64 root 3 square centimeter, find its perimeter and height. तो हमें क्वेश्चन में बोल रहा है कि हमें एरिया दिया हुआ है equilateraltirangle का। equilateraltirangle वो ट्राइंगल होता है जिसमें सारी साइड्स ट्राइंगल की क्या होती हैं, इक्वल होती हैं। वो कितना दिया हुआ है, 64 root 3 square centimeter square. हमें perimeter और हाइट फाइंड करनी है, ठीक है। तो उसके लिए हमें एरिया पता होना चाहिए। एरिया क्या होता है हमारा equilateraltirangle का, उसका फॉर्मूला होता है हमारा root three upon four into side square, ठीक है। एरिया ऑफ equilateraltirangle हमें क्वेश्चन में गिवन है, कितना गिवन है वो, 64 root 3 centimeter square given है, which is equal to root three upon four into side square, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, रूट थ्री से रूट थ्री हमारा कैंसिल आउट हो जाएगा, राइट। यहाँ पे हमारा कितना हो जाएगा, सिक्सटी फोर इंटू फोर हो जाएगा। ये हमारा फोर हम ट्रांसफर कर रहे हैं यहाँ पे left hand side, this is side square. तो यहाँ से हम बोल सकते हैं अगर हम अंडर रूट लेंगे बोथ द साइड्स तो साइड की वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारी, ठीक है, साइड की वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारी, under root sixty four into four. अब हमें पता है अंडर रूट सिक्सटी फोर कितना होता है हमारा एट, और अंडर रूट फोर कितना होता है हमारा टू। तो हमारा साइड कितना आ जाएगा सिक्सटीन सेंटीमीटर, ठीक है, हमारी साइड की वैल्यू आ गई सिक्सटीन सेंटीमीटर। अब हमें perimeter फाइंड करना है। सो सबसे पहले हमें perimeter का फॉर्मूला पता होना चाहिए। perimeter ऑफ equilateraltirangle का फॉर्मूला होता है थ्री इंटू साइड, ठीक है, थ्री इंटू साइड। अब थ्री इंटू साइड का मतलब क्या हो गया, साइड की वैल्यू हमें पता है, हमने फाइंड कर रखी है, three into sixteen centimetre. So ये कितना हो गया forty eight, sixteen into three is forty eight. So perimeter कितना हो गया हमारा फोर्टी एट सेंटीमीटर का। अब हमें हाइट भी फाइंड करनी है। हाइट कितनी होती है equilateraltirangle की, हाइट होती है root three upon two into side, ठीक है, ये हमारी हाइट होती है। तो अब हमें हाइट के लिए root three upon two, side हमारी कितनी है sixteen centimetre, so two into eight हमारा सिक्सटीन हो जाएगा, दैट मीन्स हाइट कितनी आ जाएगी हमारी एट रूट थ्री सेंटीमीटर, ठीक है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।